श्री गनेशा या नमाहा नमश्कार दोस्तो ये राशिपल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करती है और उसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छटे भाव में रहेंगे इस दिन आपका व्यापार जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है निवेश करने के लिए समय जोखिमबरा रहेगा सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है विशेश कर यात्रा के दोरान तो यात्रा के दोरान अपने सामान का विशेश ख्याल रखना पड़ेगा यात्राय इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्राय ना करे मैरीड लाइप में इस दिन तनावभरी स्थितिया उत्पन हो सकती है शांती बनाए रखे घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की संभावना रहेगी ग्रहमान खराब तो नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता स्थितिया सामान ने बनी रह सकती है अगर आप विदेश में व्यापार या जॉप करते हैं तो आपके लिए समय काफी अच्छा रहेगा विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा अगर लव लाइप की बात करें तो लव लाइप के लिए समय सामाने रहेगा किसी को प्रपोस करने के लिए प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा थोड़ा सचेत रहे शांत रहे जीवन को enjoy करने की कोशिश करते रहे अगर स्वास्ति की बात करें तो स्वास्ति के लिए समय अनुकुल नहीं है कोई बड़ी परिशानी तो नहीं होगी जो लोग पहले से बीमार है उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा सेहत से संबंदी चोट गुलक में जरूर डाले आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूले और इस दिन चंदन्या के सरकाति लग अपने माथे पर जरूर लगाए हमारा स्वास्त्य कापी हद तक हमारी आदतों पर निर्भर होता है अगर आप एक्जरसाइज योका करते है सुबह टहलने जाते है अपने स्वास्ते के अंदरूप डायेट प्लान बना कर उसे अच्छे से निभाते है तो सेहत से जुड़ी परिशानिया आने की संभावनाय काफी कम हो जाती है और इम्मिनिटी बढ़ने से मोसमें बिमारियों का खत्रा भी नहीं सताता तो दोस्तो खुद को स्वस्त रखनी की कोशिश जरूर करें इस दिन हरे रंका इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज़्यादा चरहेगा